जिस समस्या से रोज दो चार हो रहे हैं किसान मुद्दे की बात का आज का सबसे पहला सवाल भी यही होगा सवाल ये भी पूछेंगे कि चुनाव जीतने के लिए किसानों की कर्ज माफी का खेल आखिर कार कब तक चलेगा तो सरकार चाहे कॉंग्रेस की बने स्टेट में चाहे बीजेपी की बने सेंटर में मजा जो है पबलिक को आने वाला है बहुत सारी रहात रियायते दोनों किसानों के कर्ज माफ हो जाएंगे किसानों के कर्ज माफ हो जाएंगे बहुत सारी ऐसी चीज़े हो जाएंगी जो बीजेपी अभी तक नहीं कर रही थी या कॉंग्रेस आ करके इंफ्लूएंस करने के यही तरीके हैं चार चार चाह महीने में बचे हुए हैं विकास का कौन सा काम हो सकता है प्रोजेक्ट को पूरे करने में बहुत टाइम लगता है मुद्दे की बात में आज हमार साथ जो पैनल मौझूद है उनसे आपको रूब रूब करवा दे एके मिश्रा साहब राजनेटिक फिल्षेशक हमार साह जुड़े हूँ है पर दोनों का आप प्रेजनेट कर रहे हैं पर दोसरी चीज यह आप समझ लीजे भारती किसान जो है मांसून का जुआ होता था लेकिन आज मैं बोलूंगा जो है राजनीट बार्ती राजनीट का जुआ बन गई बहुत बढ़िया थीक एक मिश्रसाब मेरी मजबूरिया में को ब्रेक भी लेना पड़ेगा एक मिश्रसाब छोटा सा कमेंट फिर उसके बाद आपके पास आऊँगा यह कर्ज माफी की जुरत किसानों की क्यों आन पड़ी मैं समझना चाहूंगा किसान क्यों कर्ज हो गया 11 दिसंबर को जो वोट की काउंटिंग हो रही थी तो मैंने यही बोला था कि अब जो है यह सब चीजे सारी पार्टियां करेंगी कर्ज माफी यह माफी वो माफी वही आच चीज हुई है देखे दो चीज होते है एक्री कल्चर को कैसे बढ़ाया जाए किसानों को आत्म नि बैंक का है इसका जो है किसानों के कर्ज माफी से फ़ोरी राहत यह दे रहा है कि लुट बैंक के लिए कि किसानों के पैरों को मजबूत करना लोगों की चलती है तेरा चौधा परसंट यह लगवाग 15 परसंट की टोटल जीडीपी का कॉंट्रिबिउशन है इतने बड़े सक्टर को सबसे लार्ज़ेस स़्टर जो इंडिया की जीडीपी में कॉंट्रिब्यूट करता है सबसे लार्जस्ट लोगों की रोजी रोटी जिससे चलती है इन लोगों ने सारे पॉलिटीशन ने सतर सालों में अनाज छोड़ दिया है कि अवाल अफीम दे रहे हैं दर्द को दूर करने के लिए मॉर्फिन का इंजेक्शन दे रहे हैं ताकि वोट बैंक बने मर्ज का इलाज नहीं कर रहे हैं आगे मैं बताऊंगा कि और यह लोग क्या कर रहे हैं ठीक एक मिश्रा अधिक पॉल्टिक्स की बाप बी बात करूंगा कि कैसे किसानों का या उनसे संबंदिन चीजों का यह लोगा शांत रहे हैं प्लीज एक सेकिंड एक के पास आ रहा हूं इसके बाद प्लीज एक सेकिंड और और अगर आगे बढ़ जार रहे हैं तो आप बोलने का मौकर नह प्लीज आ रहा हूं आकडों के साथ आप से भी बात करूंगा प्लीज एक सेक्टर सेक्टर में आपको बता दो 14-15 परसंट का जीडीपी में और 35% लोगों को डायरेक्ट इंडारेक्ट वे में रोजगार दिया हुआ है आज उसकी आहलत क्यों है ऐसे किसानों की कभी यह ज पंजाब में 36,600 करोर हैं एंपी में 56,000 47 करोर हैं और हर्याना में 56,000 करोर है तमिलाट में 7760 करोर का है और ऐसे ही करनाटक में देखेंगे तो 52,500 करोर का है यह सारा जाके बैठेगा साड़े 3,000,000 और आप जो बड़ा 5,000,000 पूरे इंडिया की अगर मैं बात करूं तो GDP की ग्रोथ अभी साथ साथ परसंट परसंट पर बैठी है पांच परसंट पर आते अटक के रुख जाएगी और फिर आप जाईएगा वर्ल्ड बेंक के पास लोल लेने के लिए अपना ग्रोथ दिखा तर एक मिर शांत रही है बाले मुझे बाले मुझे इस देश के किसान का औरि की इस दर के लिए बाएक तो जाले में बाण के प olmन की पर शांत गेंड़्य Wanna किसान को कुछ दे रहे तो देभी महन्ने से किसानों को कुछ मिल्स भी कैंने मा zeg किसान अपना मेहनत पहन को चुप रही हैं मैसे लुज है किये धा की किसान के खिरल के लिए उसे महांक्त पहरा देस्ट जो फिर देंस ड़ा और क्षे ऊपंचक क्या क Sold अपर घोडियें देश किसान की चैवां किसान का कर जाते है पडरेगा त्रू होगे तो पुलरप फोपि जाउ मत जाई है रिखती है। पृपि मिश्रा, पृपि मिश्रा, एक सेके बोटी है। फीक मिश्रा, एक सितनी बुलस तरोकि साथ साल से प्राम्ध का समझा रहे हैं शंक हैं एक समस्यति कॉर्ज माफित सल्डुशन है या नहीं है वह एक बहस का विषियर को सकता है लेकिन मुझे हैं एक बास समझाईının अप समयाइं समस्चियागा और समझ्या है क्योड़नितिक नहीं काॉंग्रेस ने यह कि आपने क्य समाधान क्या है और करदार क्यों है किसान समाधान किया वैंके दिखाएगे ना सिये सारा आपके बादाटा होगा आप सीये ना हवावाई बाते नहीं करेंगे एक सिर्वानूशन नहीं घरेंगे इऐ रहुल गान्दी आहे रहूल गान्दी कि आ दिसने म tien कंदार को ली यह कैस कि युदा अब्रॉम हो आपना है एक सेक इसांद रहे हो इस सब तो चोह रहा है इस सब चोह रहा है खिंड तो बिंग है आप दद यह आप जाएक ज़ए चुनाव रडिया ना समझ पाया यह समझ पाया बीजे के निशिट के तक समय वाल है यह दो चाजीज बोली थी एक अगरी में पॉलिटिक बी nuances चल रहे हैं तो यह सब ऑग्री एक कर्ज माफ़ी 2019 का election है vote counting के दिन 11 समर को भी बोला था लेकि दूसरी चीज है gap आप समझ लीजे भारती किसान जो है मांसून का जुवा होता था लेकिन आज मैं बोलूँगा कि भारती किसान जो है राजनीत भारती राजनीत का जुवा बन गई है मांसून के उपर निर्भर रहना और मांसून ना होने के कारण जो भारती किसान को लुफसान होता था उसकी कभी किसान ने शिकायत नहीं की सरकारों के सामने कभी राजों के सामने भीक नहीं मागा लेकिन आज किसान ये बोल रहा है कि मुझे आप करजा माफ करो इसके पीशे रीजन क्या है सब लोग ये बोलते हैं कि किसान की अगर लागत लगी ये 10 रुपए और उसको मिल रहे हैं दो रुपए आठ रुपए यानि लागत दस किया तो बारा रुपए मिले यह क्यों है इंफ्रास्ट्रुक्चर गैप जितना करजा यह लोग माफ कर रहे हैं उतने में रूलर एरिया का पंद्रे टाइम ज्यादा अधी जो है सड़क बन सकती है 55% जो है में तो इसको 12 रुपए मिलेंगे तो किसान को प्रॉफिट होगा तब वो करजदार नहीं होगा जो आप पूछ रहे थे आपका जवाब है जवाब यह कि कब तक आप करजे पे करजा माफ करते जाओगे अब जब दर्द होगा किसान को आप अफिन की गोली खिलाते और इस गैप को फिल अप कर दीजिए कि मार्केट में डिमांड और सप्लाई जब मार्केट एक्दम पीक पे होता है रेट जब पीक पे रहते हैं उस वक्त किसान तुरंद बेच सके यही एक गैप है यह सिंपल सी पॉलिसी अभी शेक राज एंड ओपी मिश्रा जी आप द झाल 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 झाल